खतर ना भाईया देख लो तो फ्रेंट्स आज है डे थ्री और आज हम लोग निकल रहे हैं नूम्बरा वैली के लिए सुबह के साड़े नो हो चुके हैं हम लोग रेट कर रहे हैं अपने ट्रावलर का और यह हो ठरव हम चैक आउट कर चुके हैं और नूम्बरा वैली में एक दिन का स्टे भी है हमारा एटीन थाउजन्ड त्री हंड्रेट स्पीट है वहां पर तो वहां से भी हम पास होंगी तो अच्छा पर रूट रहेगा तो देखतें कैसा जाता है ले से नूम्बरा वैली का डिस्टेंस एक सो साथ किलोमेटर का है और यह पूरा रास्ता हिमालियन जासकर और काराकुरम रेज के सीनिक ब्यूटी से भरपूर है जैसे जैसे हम अपने सफर में उपर चलते जा रहे थे ऑक्सीजन की कमी हमें महसूस होने लगी थी पर यह देखकर हम आश्या चकित हो गए कि यही सफर कुछ लोग साइकल से पूरा कर रहे थे जिनको हम प्रोचसाहन की ये बिना रहे नहीं पाए बाइगाओ जथा बाइगाओ कितना शानदार व्यू है आज़ हम लोग पौछ टुके हैं में 16,000 फिंट पे और बहुत ही ठंडी हवाय है यहां पे व्यू यहां से बहुत ही शानदार है चारो तरफ पहाड़ें और दूर आप बर्फिले पहाड़ भी देख सकते हैं खारदूंगला के पहले यह लास्ट चेक पॉइंट है जहां पे बाइकर्स को अपना पर्मिट दिखाना पड़ता है इसके बाद सीधे हम खारदूंगला पास क्रॉस करेंगे जो की 2000 फीट और उपर है और ऑक्सिजन की कमी है यहां पे तो आप सिलेंडर्स लेके चलिए अब लग पहुत चोके हैं खारदूंगला पास खारदूंगला पास को दे गेटवे ओफ नूम्रा एंच्लोक वैली भी कहा जाता है यह वन आफ दा हाइएस्ट मोटरेबल पास इन दे वर्ल्ड है जिसकी उचाई 18,000 फीट क्लीम की जाती है नूम्रा वैली जाते समय यह टूरिस्टों का मेन अट्रेक्शन पॉइंट है जहाँ फोटो खिचाने के लिए भीड लगी रहती है अब निकल रहें नीचे खातूंगला से अब हम लग रुके हैं बरफ के पास अब हम लग रुके हैं बरफ के पास यह आपके हैं बरफ्म अब हम थश्पा साअ अभी हम लोग 18,000 फीट से 16,000 फीट पे बीचे आ चुके और कैम में रुके हैं रिफ्रेश्मेंट्स के लिए और यहां का व्यू देखिया हूँ जैसे जैसे हम नीचे उतरते जा रहे थे सडक कई बार उवर खाबड हो जाती थी पर पाहाडों के नजारे उन सब पर छा जाते थे जैसे हम इुट से 15,000 फीचो ... प्रिक्ष्ट को प्रिक्ष जिए जैगा के रहे एंदी जैगें सामने आप लोग देख सकते हैं नूम्रा नदी को यह श्लोक नदी की एक साहयक नदी है और दुन्या के सब दूसरे सबसे लंबे नॉन पोलर ग्लेशियर सियाचन ग्लेशियर से निकलती है वादी तीड को हावे से नुट है राफ्टिंग देना राफ्टिंग देना बुकिंग करा दिये पर राफ्ट अविलेबल नहीं है तो वेट कर रहे हैं राफ्ट साएंगी तो फिर हम राफ्टिंग के लिए जाएंगे तो चार किलो मेटर का राफ्ट रहेगा वह और 800 per person दो तो ठीक है हम आपस टाइम कम है तो जांगे हमारे राफ्ट चाइंगे पहुच चुके हैं अपने रिवर राफ्टिंग पॉइंट पर वो ग्यू रेखिए और वो रहा राफ्टिंग का वो कुछ लोग कर रहा है राफ्टिंग और यह हमारी बोट है यह राफ्ट है हमारी अब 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 यह ऋजां डाफिंगे राफ्टिंग के लीए सबसेजिए अबजया जाएंगे राफ्टिंग के ली हए स्टारट अरे बहुष्ट को अधा है आर्च किपांग तबाissa कर n receive दहां और किऊडक कों ए एको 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 एक झाल झाल